सियासत में नेताओं के जुबान इस तरहा बेलगाम होती जा रही है कि हर गुजरते दिन के साथ कोई ना कोई ऐसे बयाना सामने आ जाते हैं जहां लोग ना तो पद की गरिमा रखते हैं और ना ही सामने वाली की मर्यादा सियासी फायदे के लिए नेता सडक से संसत तक आउट अफ कंट्रोल हो रही है कल तक बीजेपी के सांसद रमेश बिदूरी के नफरती बोल पर बवाल मचाने वाली कॉंग्रेस अब अपने ही नेता की बद जुबानी से इंकार कर रही है बगले जहांक रही है हर्याना कॉंग्रेस के नेता ने पीएम को लेकर ऐसे आपत्ती जनक शब्दों का अस्तमाल किया ऐसा आपत्ती जनक बयान दिया कि अब जवाब देते बन नहीं रहा है तो BJP सांसद रमेश बिदूरी के बिगडे बोल पर BJP के सांसद निशिकान दूबे ने बड़ा दावा किया निशिकान दूबे ने BSP सांसद दानिश अली पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि दानिश अली ने पहले पीम को लेकर इतनी आपत्ती जनक बाते कहीं थी कि रमेश बिदूरी भड़क गए और दानिश अली के लिए अब शब्दों का इस्तमाल क्या पहले आप देखिए निशिकान दूबे ने दानिश अली को के लिए क्या बोला और कैसे पोल खोली संसद में बीएसपी संसद दानिश अली पर रमेश बिदूरी के नफरती बोल पर सियासत जारी है इस विवाद के बाद अचानक से दानिश अली का घर विपक्षी नेताओं की मीटिंग का सबसे बड़ा सिंटर बन गया है एक एक कर विपक्ष के नेता दालिश अली से मिल रहे हैं और दानिश अली के बाहाने बीजेपी और प्रधान मंतरी पर निशाना साथ रहे हैं पहले राहूल गांदी ने दानिश अली से मुलाकात कर महबत की दुकान खोलने की कोशिश की और फिर आवाद्बी ऑठी की निरता संजेश सिंग ने भी बीजे-पी को आड़े हाथों ले लिया इनफरत के बजार में महबत की दुकान गुनेगार है बीजेपी और दानी सहली एक जिन्दा दिल भाव के इनसान है उनको रोने पे मजबूर किया क्या यही प्रदान मंत्री जी का सबका साथ सबका विकास है बातें आप बड़ी बड़ी करते हैं आपने कहा कि नई बिल्डिंग में तैं होगा कि गरिमा क्या होती है मरियादा क्या होती है कौन लोग इस तरफ बैठेंगे और कौन लोग उस तरफ बैठेंगे तो अब तो मो को माबैन की गालियां देंगे आप संसद में संसद के अंदर हुई इस बद्जुबानी को लेकर संसद के बाहर हो रही सियासत के बीच अब पीजेपी संसद निशीकांद दूबे ने बड़ा खुलासा करने का दावा किया है लोग सबा स्पीकर को चिठी में निशीकांद सत्तारूर सरकार और चंद्रमा पर चंद्रयांत्री को उतारने की प्रधानमंत्री की उपलब्धी को बदनाम करने की अपनी हताशा में दानिश अली बिना माइकरोफोन के चिलाते रहे लेकिन उन्हें ये कहते हुए सपस्ट रूप से सुना जा सकता था कि नीच को नीच नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे मुझे लगता है दानिश अली द्वारा दिया गया यह बायान किसी भी देश भक्त जन प्रतिनिधी के लिए अपना धहरेक होने के लिए परयाप्त था और इसके कारण बिदोडी ने उन्हें उसी तरह जवाब दिया जैसा उन्होंने दिया यह भी बहुत दुरभागे पुरोण है कि पूरे मीडिया का ध्यान उन विवरणों पर नहीं गया जिसमें श्री दानिश अली ने हमारे माननिय प्रधान मंत्री के खिलाफ ऐसी अपमान जनक टिपनी की थी मैं खुद वहां मौझूद था और बार बार दानिश ली प्रधान मंत्री जी को नीच कह रहे थे और यदि आप प्रधान मंत्री जी को देश के इतने लोकप्रिय प्रधान मंत्री जी हैं गरीब का बेटा हो गया तो आप उसको नीच कह दोगे आप अपने नाम के पीछे इदी कुमर दानी सली लगाते हो, कुमर का मतलब इदी राजा इदी आप हो गए तो आप अपने आपको किसी को भी जो है किड़े मकोड़े समझोगे, और सभाविक है कि हम महरती जनता पार्टी के लोग मोदी जी के कारण ही जीत कराते हैं, मोदी जी हमारी नेता हैं, तो हम जीत कराते हैं, जनता वोट मोदी जी को देती है, और कोई स्पीकर इदी बोल रहा है उसको बार बार प्रवोक कर रहे हो, और मैं इस विदोडी जी को प्रवोक क्या और उसमें भी आप प्रधानमंत्री जी को इस तरह से डिरोगेटरी रिमार्क्स के साथ प्रवोक करोगे तो सभाविक है कि वो प्रतिक्रिया होगी लोगसभा स्पीकर को लिखी इस चिठी में निशिकान दूबे ने कहा कि 21 सितंबर को हुई लोगसभा में इस अशोभनिय घटना पर राजना सिंग ने फौरण खित जताते हुए विवादित बयान को हटाने की अपील की थी और अब वो लोगसभा स्पीकर से इस मामले पर कोई भी फैसला लेने से पहले पूरे मामले की गंभीरता से जाच करने की अपील कर रहे हैं 21 सितंबर को लोगसभा में बीजेपी नेता के नफरती बोल पर सियासत अभी थमे भी नहीं थी कि इस मामले में बीजेपी और प्रधान मंत्री को घेरने वाली कॉंग्रेस अपने ही एक नेता के बयान की वज़ा से मुश्किल में पड़ गई है ये हैं हर्याना कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदैभान इन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और हर्याना के सियम मनोहरलाल खटर को लेकर ऐसी टिप पणी की जिसे हम आपको सुना भी नहीं सकते उदैभान ने जो कुछ भी कहा वो एक नेता की जुबान से तो कता ही शौभा नहीं देता क्योंकि उदैभान के बायान से 12 घंटे पहले ही राहूल गांधी दानिश अली को जादू की जप्पी दे कर आए थे लेकिन उदैभान ने राहूल गांधी के मोहबत की दुकान में फंफूद लगा दी उदेभान के बायान पर बीजेपी ने राहूल गांधी के मोहबत वाली दुकान पर सवाल खड़े कर दिये पीज में घुमती है आगे और देखिये क्या होता है लेकिन ऐसे कहने वाली लोगों पर कॉंग्रेस पार्टी ने क्या करवाई कि वही खुद पर विवाद टिपणी से नाराज हर्याना की सीम मनोहर लाल ने कॉंग्रेस पर निशाना साथा सोचल मीडिया पर सीम ने पोस्ट क पर लिखा परिवारबाद में डूबी पार्टी और परिवारबाद की मानसिक्ता के घुलाम लोग नहीं समझ पाएंगे कि देश के 140 करोड लोगों को प्रधानमंत्री और हरयाना के पौने 3 करोड लोगों को मैं अपना परिवार मानता हूँ कॉंग्रेस को मैं नहीं हमारे परिवार के यही लोग जवाब देंगे हंगामा बढ़ा तो एक बार फिर उद्यभान कैमेरे के सामने आए उम्मीद ये की जा रही थी कि उद्यभान अपनी बद जुबानी पर माफी मांगेंगे लेकिन उद्यभान ने माफी मांगने से साफ इनकार कर दिया कि कोई अप्षब करें क्या है तो इसमें यह बताएं कि इसमें क्या तो गाली है क्या इसमें गलत प्यानी है जो सच्चाई थी वो मेने कोई रख दी दी तो उसमें यह तिलका थाड़ बना दिया पीएम मोधी को अब शब्द कहने पर जहां बीजेपी आग बबुला है वहीं इंडिया लाइंस में कॉंग्रेस की साथ ही शिव सेना उद्दव घोट ने भी उदे भान को माफी माँगने की सलाह दी है